Welcome back everyone, welcome to civil services study. देखिए, UPPSC RO/ARO के लिए हिंदी का प्रैक्टिस टेस्ट लगाते हैं। एक बहुत ही बढ़िया प्रश्न है इसमें, ठीक है। चार से पाँच छः सात सेकंड का टाइम मिलेगा एक प्रश्न को पढ़ने के बाद अपना भी सोचना कि आंसर क्या हो सकता है। साठ प्रश्न आते हैं आर ओ ए आर ओ में और साठ प्रश्नों के लिए छः टॉपिक हैं, एक टॉपिक से दस प्रश्न आते हैं और हम इस पूरे के पूरे ट्वेंटी प्रश्नों में केवल एक ही टॉपिक को कवर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पर्यायवाची शब्द की दृष्टि से निम्नलिखित में से किसका मिलान सही नहीं हुआ है पूछ रहा है। सांसारिक, सांसारिक के सामने ऐहिक लिखा है, सहानुभूति के सामने उदासीनता लिखा है, साहस के सामने जीवट और सुगंध के सामने लिखा है सुरभि। किसका मिलान सही नहीं हुआ है इसमें? सांसारिक यानी ऐहिक, ठीक है, या लौकिक, ठीक है। साहस, साहस है, जीवट है, करेक्ट है। सुगंध सुरभि ये भी ठीक है। सहानुभूति, सहानुभूति का उदासीनता पर्यायवाची नहीं है, सहानुभूति का उदासीनता विलोम हो गया, यही आंसर है, ठीक है, बी होगा इसका आंसर। तो सहानुभूति शब्द का विलोम उदासीनता है। सहानुभूति यानी हमदर्दी पर्यायवाची होगा। संवेदना, करुणा, सहभावना, अनुकंपा, दया। साहस है यानी हौसला, बहादुरी, निर्भयता, जीवट, हिम्मत। सुगंध, सुरभि, खुशबू, सौरभ, महक। संसारिक है मतलब ऐहिक है, लौकिक है, ठीक है। ऐहिक मतलब इसी लोक का, लोकपरक है, संसारी है, दुनियावी है। हस्त का पर्यायवाची शब्द नहीं है इनमें से कौन सा? हस्त शब्द का पर्यायवाची है पाणी, बाहु भी हस्त का पर्यायवाची है, नहीं है पूछ रहा है ये। कर और नगेश, नगेश हस्त का पर्यायवाची नहीं है, नगेश जो है वो हिमालय का पर्यायवाची है। कर भी हस्त का पर्यायवाची है। देखिए हिंदी में एक शब्द एक से अधिक शब्दों का पर्यायवाची हो सकता है, जैसे कि कर टैक्स का भी पर्यायवाची है, ठीक है, यानी लगान। हस्त यानी भुजा पाणी, पाणी बाहु कर हाथ। हिमालय के पर्यायवाची शब्द हैं नगेश, पर्वतराज, नगराज, हिमगिरी, नगपति, हिमाद्री, गिरिराज, हिमपति, हिमाचल, नगेश, हिमपति। तो नगेश था तो हो जाएगा आंसर। हिमाद्री का उपयुक्त पर्यायवाची शब्द क्या है? हिमाद्री का उपयुक्त पर्यायवाची हिमालय, ठीक है। शैल पर्वत का हो गया, पर्वत शैल का हो गया।
तो हिमालय के अन्य पर्यायवाची हिमगिरी हो गया, हिमांचल हो गया, गिरिराज हो गया, पर्वतराज हो गया, नगपति हो गया, हिमपति हो गया, नगपति हो गया, नगराज हो गया, हिमाद्री हो गया, नगेश हो गया, ऊपर भी था। पर्वत के पर्यायवाची शब्द, पर्वत के पर्यायवाची यानी पहाड़, महीधर, शिखर, धरणीधर, गिरी, शैल, अचल, नग, धराधर, गिरिराज, भूमिधर और भूभृत। ठीक है, एक शब्द एक से अधिक शब्दों का पर्यायवाची हो सकता है, जैसे कि गिरिराज पर्वत का भी पर्यायवाची है और गिरिराज हिमालय का भी पर्यायवाची है। शैल पर्वत शब्द का पर्यायवाची है। हिम के पर्यायवाची शब्द देखें, ऑप्शंस में दूसरे विकल्प चल रहे हैं। हिम यानी आइस, तुषार, तुहिन, निहार, प्रलय, प्रलय, बर्फ और बर्फ भी और महिका। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित में से सरस्वती शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है पूछ रहा है। शिशु मंदिर विद्या मंदिर वाले सरस्वती वंदना आपने पढ़ी हो स्कूल में, तो शारदा तो है सरस्वती का पर्यायवाची, ठीक है, वागेश्वरी भी है सरस्वती का पर्यायवाची। भारती और कामिनी में से कौन सा नहीं है सरस्वती का पर्यायवाची? हे ज्ञानदायिनी, हे हंसवाहिनी ज्ञानदायिनी अम्ब विमल मति दे। भारती भी इसका पर्यायवाची है सरस्वती का। कामिनी नहीं है, कामिनी है सुंदर स्त्री या नारी का पर्यायवाची, ठीक है। तो सरस्वती शब्द का पर्यायवाची कामिनी नहीं है। कामिनी का अर्थ होता है सुंदर स्त्री या नारी। कामिनी नारी शब्द का पर्यायवाची है, अन्य सभी विकल्प सरस्वती के पर्यायवाची हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। किस विकल्प के सभी पर्यायवाची नाव के हैं? नाव, नाव नौका है, नैया है नाव, नौ है नाव, जलयान भी है नाव, तरिणी, तरिणी है नाव, लेकिन अंशुमन नाव नहीं है तो इसकी वजह से भी गलत हो जाएगा। निश्चल नाव नहीं है तो इसकी वजह से ये एलिमिनेट हो जाएगा। अनिल, अनिल का मतलब होता है हवा या वायु, तो इसकी वजह से ये एलिमिनेट हो जाएगा। बेड़ी, डोंगी, तरी, ये तीनों के तीनों नाव के पर्यायवाची हैं। ये है इसका आंसर। इन सभी टेस्ट का फुल टेस्ट पीडीएफ परचेज कर सकते हैं ये नंबर इस पर व्हाट्सअप करके। तो यह शब्द, यह पर्यायवाची। नाव के पर्यायवाची पर आ जाइए। सबसे पहले नाव यानी नौका, नौ, जलयान, बेड़ी, डोंगी, नैया, तरणी, तरी, जल वाहन।
ठीक है, बाकी अंशुमन जो है वो सूर्य का पर्यायवाची है, यानी सूरज, सूर्य, रवि, दिनकर, दिवाकर, भास्कर, प्रभाकर इंपॉर्टेंट है। सरल, सरल यानी आसान, सादा, सीधा और निश्चल, मतलब उसके अंदर छल नहीं है, सच्चा, ईमानदार, उदार, तो निश्चल सरल या सीधे का पर्यायवाची है। अंशुमन सूर्य का पर्यायवाची है। अनिल, समीर, पवन, हवा, वायु, बात, प्रवात, ये आपस में पर्यायवाची यानी अनिल जो था वहाँ पर वो समीर का पर्यायवाची है, हवा का पर्यायवाची है, और प्रवात था डी में वो भी हवा का पर्यायवाची है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन समुद्र का पर्यायवाची नहीं है? समुद्र का पर्यायवाची नदीश है। समुद्र का पर्यायवाची पारावार भी है, समुद्र का पर्यायवाची, समुद्र का पर्यायवाची पयोधि भी है, समुद्र का पर्यायवाची वारिद नहीं है। ठीक है, वारिद नहीं है, सी है इसका आंसर, क्योंकि वारिद जो है वो बादल का पर्यायवाची है। वारिद किसका पर्यायवाची है? वारिद बादल का पर्यायवाची है। समुद्र के पर्यायवाची सागर, पयोधि, उदधि, पारावार, नदीश, जलधि, वारिनिधि, नीरनिधि। बादल के जलद, नीरद, पयोद, मेघ, पयोधर, जलधर, सारंग और घन। ये जो सारंग है वो एक से अधिक शब्दों का पर्यायवाची है। सारंग सांप का भी है, बादल का भी है। और अधिकतर ये एलिमिनेशन कराने के लिए, द्वंद्व पैदा करने के लिए समुद्र और बादल के पर्यायवाचियों को एक साथ रखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से किस विकल्प के सभी शब्द पर्यायवाची हैं? किस विकल्प के सभी शब्द पर्यायवाची यानी वो आपस में पर्यायवाची होंगे, एक भी शब्द अगर मिसमैच होगा तो गलत हो जाएगा। निशाचरी, रजनी, विभारी, मधुकरी, भीखा, भिक्षा, भीख, मान, सम्मान, मान्य, अम्बुधि, अर्णव, नीरद। देखिए विभारी रात का पर्यायवाची है, रजनी रात का पर्यायवाची है, निशाचरी, निशाचरी रात्रि का पर्यायवाची नहीं है। निशाचरी का मतलब होता है रात में चलने वाला कोई जीव, तो इसकी वजह से पहला हट जाएगा। मधुकरी, भिक्षा, भीख, ये तीनों आपस में पर्यायवाची हैं, ठीक है, यही आंसर हो गया। मान सम्मान आपस में पर्यायवाची है। मान्य का मतलब होता है, ठीक है, मान्य अलग शब्द है यहाँ पर, तो ये एलिमिनेट हो जाएगा। अम्बुधि, अर्णव, ये आपस में पर्यायवाची है, लेकिन नीरद अलग पर्यायवाची है, तो ये भी गलत हो गया। तो आंसर क्या हो गया अपना यहाँ पर? ऑप्शन नंबर बी हो गया इसका आंसर, ठीक है। मान्य मतलब किसी चीज जैसे कि वैध हो गया, ठीक है, कोई चीज वैध हो गई, तो मधुकरी, भिक्षा, भीख समूह शब्द के पर्यायवाची हैं आपस में। मधुकरी, भिक्षा, भीख सभी शब्द भीख मांगने या भिक्षाटन के पर्यायवाची हैं। अन्य विकल्पों के सभी पर्यायवाची, अन्य विकल्पों के सभी शब्द पर्यायवाची नहीं हैं। ठीक है, इन सबको देख लेते हैं एक बार। जैसे कि विभारी और रजनी था ऑप्शंस में, वो रात के पर्यायवाची शब्द हैं। निशाचरी का अर्थ होता है यह रात का पर्यायवाची नहीं है, बल्कि रात में घूमने वाले व्यक्ति या प्राणी का पर्यायवाची है। मान और सम्मान का अर्थ आदर होता है, आपस में पर्यायवाची है। और मान्य का अर्थ होता है जो स्वीकार्य हो, ठीक है, स्वीकार्य हो या चीज़ मान्य है या वैध है। अम्बुधि और अर्णव जो है वो समुद्र के पर्यायवाची हैं और नीरद जो है वो मेघ या बादल का पर्यायवाची है। बढ़िया प्रश्न था ये। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर एट पर। मरीचि पर्यायवाची है किसका? सुधा का, दीप्ति का, रजनी का, तरिणी का। मरीचि, मरीचि है मतलब किरण, ठीक है, मरीचि का मतलब होता है किरण, किरण का मतलब हो गया यहाँ पर दीप्ति। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। रजनी रात का हो गया, ठीक है। तो मरीचि पर्यायवाची है किरण का, सूर्य का भी ये पर्यायवाची हो सकता है। ज्योति, प्रभा, रश्मि, दीप्ति, ये सब किरण के पर्यायवाची हैं। मरीचि किरण का, ज्योति, प्रभा, रश्मि, दीप्ति। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से विषम पर्यायवाची की दृष्टि से विषम शब्द की पहचान कीजिए। भ्रूण, गट, गर्भ, संतान। देखिए भ्रूण हो गया, गर्भ हो गया, संतान हो गया, ये आपस में पर्यायवाची हैं। गट यहाँ पर विषम हो जाएगा और यही आंसर हो जाएगा बी। तो भ्रूण मतलब गर्भ हो गया, गर्भ पोषित संतान शिशु, ये सब गर्भ के पर्यायवाची हैं। गट का अर्थ है आंतों की सेहत, ठीक है। आंतों में करोड़िया, आंतों में करोड़ों बैक्टीरिया होते हैं जिन्हें गट माइक्रोबियम कहा जाता है। जब आंतों में बैक्टीरिया का संतुलन बिगड़ जाता है तो इसे क्या बोलते हैं? तब इसको बोलते हैं डिसबायोसिस, ठीक है। तो गट का अर्थ क्या है? आंतों की सेहत। ढेर सारे बैक्टीरिया हैं आंतों के अंदर, भोजन को पचाने का काम करते हैं। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। पर्यायवाची की दृष्टि से किसका मिलान सही नहीं हुआ है? अग्नि के सामने हुताश लिखा है, चंद्र के सामने कौमुद लिखा है, सूर्य के सामने मयंक लिखा है, स्वप्न के सामने निंद्रा लिखा है। देखिए हुताश अग्नि का पर्यायवाची है, पावक अग्नि का पर्यायवाची है, आग भी है। शशांक, मयंक, कौमुद ये चंद्रमा के पर्यायवाची हैं, ठीक है, सूर्य का नहीं है तो ये गलत हो गया और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्वप्न यानी निंद्रा, ठीक है।
तो अग्नि यानी ज्वाला, ठीक है, यानी वही, अनल, पावक, हुताश या हुताशन। चंद्र यानी शशि, राकेश, इंदु, सुधाकर, कौमुद, मयंक। सूर्य यानी रवि, भानु, मरीचि, दिनकर, आदित्य। मरीचि किरण का भी पर्यायवाची है। स्वप्न यानी निंद्रा, सपना और निंद्रा, ऐसे भी इस तरह से भी लिखा सकता है। जीव का पर्यायवाची क्या है? जीव का पर्यायवाची ध्वनि नहीं है, जीव नहीं है, वचन नहीं है, जीव का पर्यायवाची है रसना, ऑप्शन नंबर बी। जीव यानी जिहा, तो जीव का पर्यायवाची रसना है। जीव के अन्य पर्यायवाची रसज्ञा हो गई, जिहा हो गई, रसिका हो गई, ठीक है, वाणी हो गई, वाचा हो गई, जबान भी। पर्यायवाची मतलब ऐसे शब्द जिनके अर्थ समान हो, पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। अन्य विकल्प शब्द पर्यायवाची जो ऑप्शंस में दूसरे विकल्प थे, वचन, ध्वनि, जीव। जीव, जीव यानी कोई प्राण, आत्मा, जीवात्मा, रूह। ध्वनि यानी स्वर है, स्वर है, रव है, नाद है, ताल है, आवाज है। वचन यानी शब्द, वाणी, बोली, आश्वासन, वादा, प्रण, प्रतिज्ञा। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। पर्यायवाची की दृष्टि से किसका मिलान सही नहीं हुआ है? कौन सा मिसमैच है? व्यथा के सामने प्रीति लिखा है, चतुर के सामने विज्ञ लिखा है, कपट के सामने धूर्तता लिखा है, कपाल के सामने ललाट लिखा है। कपाल यानी ललाट, ठीक है, पर्यायवाची की दृष्टि से सही है। कपट यानी धूर्तता, ये भी ठीक है। चतुर यानी विज्ञ, ये भी सही है। व्यथा, व्यथा मतलब वेदना, प्रीति, ये पहला वाला गलत है यहाँ पर, ए है इसका आंसर। तो कपाल का पर्यायवाची है ललाट, माथा, मस्तक, सिर, खोपड़ी, भाल भी। और आनंद, प्रीति का मतलब होता है आनंद, प्रीति का मतलब क्या होता है, अर्थ क्या होता है, आनंद, हर्ष, खुशी, आनंदता, उत्साह, प्रफुल्लित। कपट, कपट का धूर्तता सही है, और धोखा होगा, छल होगा, फरेब होगा, ठगी होगा, दगाबाजी होगा, दगा होगा। खेद होता है व्यथा, व्यथा मतलब संकट, वेदना, क्लेश, शोक, कष्ट, पीड़ा, दुख, ठीक है। और प्रीति होता है आनंद। तो ये आपस में, ठीक है, अलग-अलग शब्द थे या विलोम शब्द कह सकते हैं इनको, पर्यायवाची नहीं है, वही आंसर है। चतुर मतलब विज्ञ हो गया, निपुण हो गया, नागर हो गया, पटु, कुशल, दक्ष, प्रवीण और योग्य। नेकी किसका पर्यायवाची है? नेकी अडिग का, उपेक्षा का, कल्याण का, आरोहण का।
नेकी उपेक्षा का तो हो नहीं सकता, ठीक है। कल्याण, आरोहण, देखिए नेकी जो है वो कल्याण का पर्यायवाची है, तो आरोहण नहीं होगा, उपेक्षा नहीं होगा, अरडिग नहीं होगा, सी इसका आंसर हो जाएगा। तो नेकी, नेकी यानी किसी का कल्याण करना, परोपकार करना, एहसान करना, उपकार करना, अच्छाई, ठीक है, भलाई करना। आरोहण था विकल्प में, आरोहण यानी उत्थान, उत्कर्ष, प्रगति, उत्क्रमण, आरोह और ऊर्ध्वगमन। उपेक्षा यानी अपमान करना, अनादर करना, लापरवाही, तिरस्कार, निरादर। अचल है मतलब स्थायी है, अटल है, दृढ़ है, अडिग है, चिरस्थायी है, पक्का है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कृष्ण शब्द का पर्यायवाची कौन सा है? रतिपति, रतिपति कामदेव का पर्यायवाची है, मनोज भी कामदेव का पर्यायवाची है, इंपॉर्टेंट है कामदेव के पर्यायवाची, बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में। श्रवण, श्रवण मतलब कान का पर्यायवाची है श्रवण। मुरारी हो गया कृष्ण का पर्यायवाची, बी है इसका आंसर। तो कृष्ण शब्द का पर्यायवाची मुरारी है, कामदेव के पर्यायवाची इंपॉर्टेंट एग्जाम में आते हैं। मनोज है, अनंग है, रतिपति है, मदन है, कंदर्प है, दर्पक है, पंचसर है, मनसिज है, काम है, पुष्प धनवा है। श्रवण के पर्यायवाची यानी कान, कर्णा, श्रुति आदि। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आइए, पंद्रहवां प्रश्न है, पर्यायवाची की दृष्टि से कौन सा युग्म सही है? अनिल के सामने हवा लिखा है, अनिल के सामने पावक लिखा है, असुर के सामने रजनीचर लिखा है, अलंकार के सामने जौवन लिखा है। देखिए अनल का मतलब होता है ज्वाला, अग्नि, तो पावक और अनिल मतलब होती है हवा, अलंकार मतलब जौवन नहीं होता, तो यहाँ सही केवल सी ही होगा। असुर के सामने रजनीचर, असुर यानी राक्षस, रजनीचर मतलब रात में चलने वाला प्राणी, रात में चलने वाला प्राणी। तो आग यानी अनल, पावक या दहन, और अनिल माने हवा या समीर वायु। असुर है मतलब रजनीचर है, निशा निशीचर है, दैत्य है, राक्षस है, दानव है, रात्रिचर है, तमचर है, ठीक है, निशीचर है, निशाचर है, राक्षस है, तमचर है, दैत्य है, रजनीचर है, दानव है। अलंकार का मतलब होता है जेवर, ना कि जौवन। आभूषण, भूषण, विभूषण, गहना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म विषम अर्थ प्रदर्शित करता है? अंतर के सामने विभिन्नता लिखा है, वेशकीमती के सामने अमूल्य, अशिष्ट के सामने अविनीत, असभ्य के सामने कुलीन।
वेशकीमती है यानी अमूल्य है, ठीक है। अंतर, विभिन्नता ठीक है। अशिष्ट मतलब अविनीत, ये भी सही है। असभ्य के सामने कुलीन लिखा है, गलत है। तो असभ्य कुलीन वाला मिसमैच है। अभद्र या असभ्य का हो जाएगा आकुलीन, ठीक है, कुलीन नहीं आकुलीन, अशिष्ट और अविनीत। अशिष्ट अविनीत आपस में पर्यायवाची हैं, ठीक है, और अशिष्ट अविनीत का पर्यायवाची एक और होगा आकुलीन। अभद्र। अनमोल है मतलब बेशकीमती है, बहुमूल्य है, अमूल्य है। अंतर है मतलब विभिन्नता है, असमानता है, भेद है, फर्क है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। मीन का पर्यायवाची शब्द है सायक, विभारी, शिखी, मत्स्य। विभारी रात्रि का पर्यायवाची है, सायक तलवार का पर्यायवाची है, इंपॉर्टेंट है तलवार के पर्यायवाची भी, और मत्स्य हो जाएगा यहाँ पर मीन का पर्यायवाची। तो मीन का पर्यायवाची शब्द मत्स्य है। मीन के अन्य पर्यायवाची शब्द मछली हो गया, मत्स्य हो गया, झक हो गया, जल जीवन हो गया, सफरी हो गया, झस हो गया और जलीय जीव हो गया। अन्य विकल्प में जो पर्यायवाची हैं, तलवार, तलवार का पर्यायवाची सायक है, चंद्रहास बड़ा पूछा जाता है एग्जाम में, कृपाण है, खड़ग है और करवाल है, असी है। देखिए खड़ग, कृपाण, करवाल इनको तो बहुत कम पूछते हैं क्योंकि पहचान जाएंगे सब, इसलिए शायक और चंद्रहास ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रात मतलब विभारी है, सरवरी है, रात है, रात्रि है, रैन है, रजनी है, निशा है, क्षणदा है। मोर का शिखी बड़ा इंपॉर्टेंट है, मयूर, कलापी और नर्तक प्रिय, शीतापांग, मेह प्रिय। क्वेश्चन नंबर अठारह पर आ जाइए। कनक का पर्याय है अरण्य से, स्वर्ण से, निकेतन से, सुरपति से। निकेतन यानी ग्रह हो गया, यानी घर हो गया। कनक का मतलब है सोना यानी स्वर्ण, ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो अरण्य था ऑप्शन में, अरण्य का अर्थ होता है जंगल, ठीक है, अरण्य का अर्थ होता है जंगल। जंगल के अन्य पर्यायवाची कानन हो गया, वन हो गया, कांतार हो गया, विपिन हो गया, अटवी हो गया, बिपट, बिटप हो गया। सुरपति था ऑप्शन में, सुरपति यानी इंद्र, देवराज हो गया, मघवा हो गया, देवेश हो गया, वासव हो गया, सुरेश हो गया। कनक यानी स्वर्ण, सोना, हाटक, हेम, हिरण, सुवर्ण और कंचन भी। ग्रह यानी घर है, निकेतन है, भवन है, आलय है, निवास है, गेह है, सदन है। सबसे ज़्यादा अगर घर के पर्यायवाची पूछे जाते हैं तो उसमें ये डालते हैं, गेह को डालते हैं, सदन को डालते हैं, निकेतन को डालते हैं। आलय, भवन, घर, इन सबसे पहचान हो ही जाती है, इनको नहीं डालते। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। विषम शब्द की पहचान कीजिए। तोय, उदक, सलिल, अम्बुद।
विषम शब्द कौन सा है इसमें? देखिए, तोय हो गया, उदक हो गया, सलिल हो गया, अम्बुद हो गया, इसमें जो विषम है वो है अम्बुद। तोय, उदक, सलिल, ये जो पर्यायवाची हैं ये जल के पर्यायवाची हैं, ठीक है। तोय हो गया, उदक हो गया, पानी हो गया, पेय हो गया, नीर हो गया, सलिल हो गया, जीवन हो गया, जल के पर्यायवाची हैं। जबकि अम्बुद हो गया बादल का पर्यायवाची, मेघ, जलधर, वारिद, पयोद, नीरद और घन, ये बादल के पर्यायवाची हैं। चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए, अंतिम प्रश्न है ये। कपड़ा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? कपड़ा यानी परिधान, ठीक है, चीर भी कपड़ा का पर्यायवाची है, वसन भी कपड़ा का पर्यायवाची है, पद्म नहीं है। पद्म शब्द कमल का पर्यायवाची है, ठीक है। कमल के अन्य पर्यायवाची पंकज हो गया, राजीव हो गया, सरोज हो गया, नलिन हो गया, जलज हो गया। कपड़ा यानी परिधान, पोशाक, वस्त्र, पट, चेल, चीर, वसन, लिबास। अब लिबास को तो रखेंगे नहीं, आसान हो जाएगा। पोशाक को भी नहीं रखेंगे, वस्त्र को भी नहीं रखेंगे, पट को रखते हैं, परिधान को रखते हैं, चीर को रखते हैं, वसन को रखते हैं। तो ट्वेंटी प्रश्न थे ये, ट्वेंटी के ट्वेंटी पर्यायवाची शब्द थे, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा एक से दो बार। इसी के, इसी तरह के प्रश्न बनते हैं RO/ARO में। इन सभी टेस्ट का full test PDF purchase कर सकते हो, आर ओ के ग्रुप में आप जुड़ सकते हो। ये नंबर है इस पर व्हाट्सअप करके।